हेलो ब्यूटीफुल सोल, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल easy life triple one के ऊपर। आज की वीडियो में इस बताने वाली हूँ कि अगर आपको angelnumber1176 हर जगह इनकाउंटर हो रहा है तो इसका मीनिंग क्या होता है। बट उससे पहले आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल पर ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि डेली का अपडेट आपको समय पर मिल पाए और सबसे पहले आप वीडियो को वॉच कर पाएँ और इसका पूरा पूरा बेनिफिट्स ले पाएँ। शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि angelnumber1176 आपको क्यों दिख रहा है। अगर हम बात करें angelnumbers की, तो जब भी आपको किसी भी तरह का नंबर्स बार-बार इनकाउंटर होता है तो उसे हम एंजल नंबर कहते हैं। और जब भी ये एंजल नंबर आपको हर जगह बार-बार दिखाई दे रहा है, दिन भर में 5 से 6 बार दिखाई दे रहा है, तो समझ लीजिए कि डिवाइन शक्तियाँ आपके आसपास ही हैं। वो आपको बताना चाहती हैं कि वो हमेशा आपके आसपास रह रही हैं, आपकी हेल्प कर रही हैं। और अगर आप इन सब चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं तो वो बार-बार इस नंबर को दिखा के अपना प्रेजेंस शो कर रही हैं। बात करें इसके सेकेंड मीनिंग की, तो angelnumber1176 बहुत पॉजिटिव, बहुत पावरफुल और बहुत मैजिकल नंबर है। ये नंबर आपको तभी दिखाई देता है जब आपकी कोई बड़ी विश पूरी होने वाली होती है, या फिर इस नंबर के माध्यम से यूनिवर्स आपको कहना चाहते हैं कि अगर आप कोई बड़ी विश पूरी करना चाहते हैं तो इस नंबर को चैंट कीजिए, इस नंबर को लिखिए, मतलब स्क्रिप्टिंग कीजिए। इस नंबर को यूज़ करके आप अपनी किसी भी बड़ी से बड़ी विश को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। इस नंबर से विश मैनिफेस्ट की कैसे जाती है, तो आप इस नंबर को सिंपली चैंट कीजिए, जैसे 1176, और अपनी विश को विजुलाइज करते रहिए। जैसे आप चाहते हैं बहुत सारा पैसा, तो आप पैसों को विजुलाइज कीजिए कि आपकी लाइफ में हर तरफ से पैसे आ रहे हैं और चैंट करते रहिए 1176, 1176। या फिर आप बहुत सारे तरीक़ों से इसकी चैंटिंग कर सकते हैं, इसकी स्क्रिप्टिंग कर सकते हैं, या फिर किसी भी टेक्निक में इसे इन्वॉल्व कर सकते हैं और अपनी विश को बहुत मैजिकल तरीके से मैनिफेस्ट कर सकते हैं। अगर ये नंबर दिख रहा है तो प्लीज़ इग्नोर ना कीजिएगा कि इस नंबर का दिखना मतलब आप अभी बिल्कुल हाई वाइब्रेशन में हैं, आपकी एनर्जी बहुत पॉजिटिव है, आपके थॉट बहुत पॉजिटिव हैं। यूनिवर्स कहना चाहते हैं कि ये एक बेस्ट टाइम है, आप अपने विश को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। मतलब ये आपके लाइफ का डिवाइन टाइम है, मैनिफेस्टेशन का टाइम है। तो जल्दी से तैयार हो जाइए अपनी लाइफ में नई चीज़ों का आकर्षित करने के लिए और शुरू कर दीजिए इस नंबर की चैंटिंग। उम्मीद करती हूँ कि ये छोटी सी वीडियो आप सभी को बहुत हेल्पफुल लगी होगी। हेल्पफुल लगी है तो ज़रूर से शेयर कीजिए एंड उन लोगों तक पहुँचाइए जिन्हें इस वीडियो की ज़्यादा नीड है। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी अपने बैड कर्मा को हील करने के लिए अपने अपने छतों पर चिड़ियों के लिए रोटी रखिए, पानी रखिए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Radhe Radhe.